सबसे बड़ी बात तो है डिजिटल budget तो है, साथ ही साथ मेक इन इंडिया के प्रोडक्ट से डिजिटल है। वर्ष 2021 का budget असाधारण परिस्थितियों के बीच पेश किया गया। इसमें यथार्थ का एहसास भी था और विकास का विश्वास भी था। कुल मिलाकर देखा जाए, सरकार ने राजकोषीय स्थिरता के साथ साथ तालमेल बिठाते हुए budget का आकार बढ़ाने का हर संभव प्रयास किया है और नागरिकों पर हमने कोई दबाव नहीं डाला है। कुल मिलाकर देखा जाए, आज के budget में आत्मनिर्भरता का विजन भी है और हर वर्ग का समावेश भी है। हमारी सरकार ने हमेशा budget को पारदर्शी रखने का प्रयास किया है और जो एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग की बात करते थे, एक्सटर्नल बोरिंग की बात करते थे हम लोग, वो भी हमने उसको बड़ा स्पष्ट रखा है कि किस तरह से सरकार ने जो फूड सब्सिडी भी है वो भी अपने budget पर ली है, ना कि बल्कि जो नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के माध्यम से जैसे पहले एफसीआई को फंड किया जाता था वैसे नहीं किया है। बहुत पारदर्शिता लाने का काम किया और साथ ही साथ हमने इस budget में एमएसएमई में और इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी विशेष रूप से ध्यान दिया है। हेल्थ सेक्टर पर भी हम बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने वाले हैं, जो लगभग एक सौ सैंतीस प्रतिशत है। इसी तरह से अगर आप देखेंगे तो रोडवेज पर भी एक लाख दस हज़ार करोड़ रुपया, एक लाख दस हज़ार करोड़ रुपये के लगभग का हमने budget का प्रावधान किया है और रेलवे पर भी लगभग एक लाख दस पंद्रह हज़ार करोड़ रुपये का प्रावधान उस पर भी किया है। ये budget जो है ये व्यक्तियों व्यक्तियों के लिए हो, निवेशकों के लिए हो, उद्योग हो, बुनियादी ढांचा हो, इन क्षेत्रों में सकारात्मक बदलाव लाएगा। और हमने कुल मिलाकर ये प्रयास भी किया है कि स्वास्थ्य को एक बहुत बड़ा प्राथमिकता दी है। जिला स्तर पर हो, वेलनेस सेंटर हो, हेल्थ सेंटर्स हो, उनको और सुदृढ़ करने का हम काम करने जा रहे हैं। इसीलिए एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस प्रतिशत की उसमें वृद्धि भी हेल्थ budget में की है। और वैक्सीन के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए का अलग से प्रावधान किया गया और माननीय वित्त मंत्री जी ने यह भी कहा है कि अगर और भी आवश्यकता पड़ेगी हम और भी इसमें प्रावधान करेंगे।